आगरा में स्कूली छात्रा को जंदा जलाने का मामला अब राजनितिक रंग लेने लगा है भीम आर्मी के मुख्या चंदर शेखर देरात पीड़ता के परिवार से मिलने पहुंचे और कहा कि जब तक परिवार को नयाई नहीं मिलेगा तब तक भीम आर्मी पीड़त परिवा क्योंकि मुझे पतला कि बच्चा जो है परिवार से उसने वियातमत्य कर ली अब हम यह आगे तो मैं अपनी टीम से जानकारी लूंगा क्या इनके पास के एंपूट है और मैंने दूसरा परसांद के लोगों निवे तर दोसी को जेल बेजा जाए ऐसे लोग अगर बाहर र मैं इस मामले पर अधिकारियों का कहना है कि पूरे प्रकरण की जांच की जा रही है और जल्दी आरोपियों को गिरफतार कर लिया जाएगा बड़ी दिल्ली से आई 17 जंग में बच्ची केलाज हो रहा था और वहां से डेड़ बड़ी आई और इस पर लगभग नौ सवा नौ बजे इसका आंतिम संसकार हुआ है और इसमें इन लोग कुछ मांगे थी जो SDM और ADM City थे उनके द्वारा ली गई है उसको चता अस्तान पर प्रिशित की जाएंगी समय से और सुनस्चित की आ जाएगा कि इनका जो वाजीब है जो निमानुशार है वो पुरा दे हो और जहां तक अब हिक्तों का सवाल है इसमें अधिस्वीगर इसको हम लोग बहुत जल्दी इसका परदाभास करके सब कुछ सामने कर देंगे दासंसकार हो गया है 999 वजिकले वक्त दासंसकार हो गया है आपको बता देंकि छात्रा संजली को तड़क पर ही पेट्रोल डाल कर जला दिया गया था संजली को इलाज के लिए दिल्ले भरती कराए गया जहां उस